नमस्कार, मैं हूं संजना और हम लोग देख रहे हैं बिहार शिक्षक भर्ती से संबंधित हिंदी को। और हिंदी में आज हम लोग देखने वाले हैं लिंग को। आज हम लोग लिंग को देखेंगे और उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो हम लोग लिंग देख रहे हैं और लिंग की सबसे पहले परिभाषा देखेंगे देखेंगे कि लिंग आखिर होता क्या है। तो संज्ञा के जिस रूप से, क्या बोल रहा है, संज्ञा के जिस रूप से किसी वस्तु की स्त्री या पुरुष जाति का बोध हो, संज्ञा के जिस रूप से किसी वस्तु के स्त्री या पुरुष जाति का बोध हो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम लिंग कहेंगे, उसे लिंग कहेंगे। संज्ञा के जिस रूप से किसी स्त्री या फिर पुरुष जाति का बोध हो उसे हम लिंग कहेंगे। लिंग जो होता है वो दो प्रकार का होता है। हिंदी में लिंग दो तरह का होता है, एक स्त्री, एक पुरुष लिंग यानी कि पुल्लिंग और दूसरा स्त्रीलिंग। एक क्या हो जाएगा, पुल्लिंग होगा और दूसरा क्या होगा, स्त्रीलिंग होगा। हिंदी में लिंग जो होता है वो दो तरह का होता है, एक पुल्लिंग और एक स्त्रीलिंग। अब यहाँ पर हम लोग कुछ एग्जाम्पल देखेंगे स्त्रीलिंग और पुल्लिंग के। तो यहाँ पर देखते हैं पुल्लिंग और ये स्त्रीलिंग। घोड़ा का क्या होगा, घोड़ा का घोड़ी, घोड़ा का घोड़ी। दूल्हा स्त्रीलिंग दुल्हन। भाई का स्त्रीलिंग बहन। राजा का स्त्रीलिंग रानी। लड़का का स्त्रीलिंग लड़की। अभिनेता का स्त्रीलिंग क्या होगा, अभिनेत्री। वैसे ही अब इधर हम लोग देखेंगे पुल्लिंग और स्त्रीलिंग को। तो पुल्लिंग दास का दासी, सुनार का स्त्रीलिंग सुनारिन, आदमी का स्त्रीलिंग औरत, बैल का स्त्रीलिंग क्या होगा, गाय। श्रीमान का स्त्रीलिंग श्रीमती। याचक का स्त्रीलिंग याचिका। तो इस तरह से हम लोग कुछ एग्जाम्पल देखें कि पुल्लिंग और स्त्रीलिंग का। इस तरह से हम लोग कुछ एग्जाम्पल क्या देखें, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग का कुछ एग्जाम्पल हम लोग देखें यहाँ पर। तो लिंग सबसे पहले क्या चीज़ कि संज्ञा के जिस रूप से किसी वस्तु के स्त्री या फिर पुरुष होने का भाव प्रकट होता हो उसे हम लिंग कहते हैं। लिंग जो होता है वो दो तरह का होता है, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग होता है। अब हम लोग इधर देखें पुल्लिंग के एग्जाम्पल को देखें यहाँ पर, और इस तरफ में हम लोग स्त्रीलिंग के एग्जाम्पल में देखें, स्त्रीलिंग के एग्जाम्पल देखें और साथ ही साथ हम लोग पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाना भी देखे यहाँ पर कि कैसे पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनेगा। तो पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाना भी सीखे हम लोग और पुल्लिंग का भी एग्जाम्पल देख लिए, स्त्रीलिंग का भी एग्जाम्पल देख लिए। अब कुछ चीज़ें ऐसी भी होती हैं जैसे कि उसका वो हमेशा ही स्त्रीलिंग में ही होते हैं और हमेशा ही पुल्लिंग में ही होते हैं, तो उन चीज़ों को भी हम लोग देख लेते हैं। यहाँ हम लोग देख रहे हैं कि कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो कि हमेशा पुल्लिंग ही होते हैं, हमेशा क्या होते हैं, पुल्लिंग होते हैं। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो कि हमेशा पुल्लिंग होते हैं, तो उनका स्त्रीलिंग कैसे बनाया जाएगा। जैसे कि हम लोग देखेंगे कि गेंडा, ये क्या है, ये पुल्लिंग है और इसका स्त्रीलिंग बनाना होगा तो गेंडा, बिच्छू, पक्षी, पशु, चीता, खटमल, मच्छर, इस तरह के और भी शब्द होते हैं जो कि क्या होते हैं, हमेशा पुल्लिंग होते हैं। तो इनका स्त्रीलिंग कैसे बनाया जाएगा, तो इनका स्त्रीलिंग बनाने के लिए इन शब्दों से आगे मादा शब्द जोड़ा जाता है। क्या जोड़ा जाता है, मादा शब्द जोड़ा जाता है, जिससे कि इसका स्त्रीलिंग बन जाता है। जैसे कि हम लोग देखेंगे गेंडा, तो यहाँ पर हो जाएगा मादा गेंडा, बिच्छू मादा बिच्छू, पक्षी मादा पक्षी हो जाएगी, पशु मादा पशु, चीता मादा चीता, खटमल मादा खटमल, मच्छर। मादा मच्छर। तो ये शब्द जो होते हैं इनके आगे हम लोग क्या जोड़े हैं, तो इसके आगे हम लोग मादा शब्द को जोड़े हैं। मादा शब्द को जोड़ करके और इसका क्या बना दिया जाता है, स्त्रीलिंग बना दिया जाता है। मादा शब्द को जोड़ करके क्या बनाया जाता है, इसका स्त्रीलिंग बनाया जाता है। आगे हम लोग देखते हैं कुछ शब्द जो होते हैं वो सदा स्त्रीलिंग होते हैं, कुछ शब्द सदा स्त्रीलिंग होते हैं, उनका जो फॉर्म होता है वो स्त्रीलिंग का ही होता है। तो वैसे शब्दों को पुल्लिंग कैसे बनाया जाएगा, वैसे शब्द को क्या किया जाएगा, पुल्लिंग कैसे बनाया जाएगा। तो ये हो गया कि ये जो शब्द है वो स्त्रीलिंग है और इसका हम लोगों को पुल्लिंग बनाना है। तो जैसे कि कोयल, मछली, तितली, मैना, गिलहरी, मक्खी, ये सब क्या होती है, ये हमेशा स्त्रीलिंग ही होती है। और इसका पुल्लिंग बनाने के लिए इसके आगे नर जोड़ा जाता है। क्या जोड़ा जाता है? नर। जैसे कि कोयल का नर कोयल, मछली में नर मछली, तितली में क्या हो जाएगा? नर तितली, मैना नर मैना, गिलहरी नर गिलहरी, मक्खी नर मक्खी। तो इसमें हम लोग ये जाने कि जैसे पिछला था कि कुछ शब्द सिर्फ पुल्लिंग होते हैं तो उसमें हम लोग मादा जोड़ करके स्त्रीलिंग बना रहे थे, तो उसी प्रकार से अब हम लोग देख रहे हैं कि कुछ शब्द सदा स्त्रीलिंग होते हैं तो इसमें हम लोग नर जोड़ करके क्या बना रहे हैं, पुल्लिंग बना रहे हैं। तो जैसे कि कोयल का नर कोयल, मछली का नर मछली, तितली नर तितली, मैना नर मैना, गिलहरी का नर गिलहरी और मक्खी का नर मक्खी। तो इन सभी शब्दों के आगे हम लोग क्या जोड़ रहे हैं, नर जोड़ रहे हैं। और नर जोड़ करके क्या कर रहे हैं कि इसका स्त्रीलिंग से पुल्लिंग बना रहे हैं। तो इस तरह के और भी वर्ड्स होते हैं और भी शब्द होते हैं, तो इसे आप लोग देख लेंगे क्योंकि इन सबको एक साथ बोर्ड पे बता पाना पॉसिबल नहीं है। और इसको देख करके और इसको अपने प्रैक्टिस में रखिएगा। प्रैक्टिस जितना ज़्यादा प्रैक्टिस होगा उतना ही ज़्यादा समझ में आएगा। तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को इसको क्या करना है, प्रैक्टिस करते रहना है। तब तक के लिए धन्यवाद और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।